जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कार्तिक स्नान के बारे में। साल 2021 में कार्तिक मास का स्नान कब से शुरू है, कब समाप्त हो रहा है और कार्तिक मास के स्नान के क्या नियम होते हैं, क्या महत्व कार्तिक मास में स्नान के बारे में हमारे शास्त्रों में बताया गया है, किस प्रकार से हमें कार्तिक मास में स्नान करना चाहिए, तुलसी पूजन करना चाहिए, सूर्यदेव को अर्घ्य कब देना चाहिए, भगवान श्री हरि का पूजन किस प्रकार से करना चाहिए और किन नियमों का पालन करें अगर हम कार्तिक मास का स्नान कर रहे हैं। तो ये समस्त जानकारी आज मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। इसके अलावा आप लोगों के कुछ प्रश्न आए हैं कमेंट बॉक्स में, उन्हें भी आज की वीडियो में शामिल किया हुआ है। और आप लोगों के प्रश्न है कि स्नान कौन-कौन कर सकता है, कार्तिक स्नान किसे करना चाहिए, क्या पुरुष भी स्नान कर सकते हैं या कार्तिक स्नान के नियम ले सकते हैं, इसके अलावा क्या कुंवारी कन्याएं भी कार्तिक मास में स्नान कर सकती हैं, और इसके अलावा अगला जो आपका प्रश्न है, स्नान करने का सही समय क्या होता है, किस समय में हमें स्नान करना चाहिए, किस टाइम पर स्नान करें, सूर्यदेव को जल कब अर्पित करें, ब्रह्म मुहूर्त में क्या हम सूर्यदेव को जल अर्पित कर सकते हैं या जब सूर्यदेव दिखाई दें तभी उन्हें जल अर्पित करना चाहिए, स्नान दान Deepdan कब और कहाँ करना चाहिए, विशेषकर Deepdan के बारे में आप लोगों के प्रश्न हैं कि Deepdan कब करें और कहाँ करें और किन चीज़ों का हम त्याग करें। और सब लोगों के लिए संभव नहीं है कि किसी पवित्र नदी में स्नान करें जाकर या फिर किसी पवित्र तीर्थ स्थल में जाकर स्नान करें, तो किस प्रकार से हम कार्तिक मास में स्नान करें जिससे कि कार्तिक स्नान का संपूर्ण लाभ हमें प्राप्त हो और जो भी हमारी कामना हो भगवान श्री हरि की कृपा से पूर्ण हो। तो आज की वीडियो में ये समस्त जानकारी जो कि कार्तिक मास के स्नान से संबंधित है मैं आपको देने वाली हूँ। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अच्छी लगे अगर आपको वीडियो आपकी आज की, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर अपलोड होने वाली नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों, बात करें कार्तिक मास के बारे में तो शास्त्रों में कार्तिक मास को एक बहुत ही महत्वपूर्ण मास बताया गया है। जैसे कि वर्ष भर में बारह मास होते हैं और इन बारह मासों में सबसे उत्तम मास कार्तिक मास को माना गया है, इसलिए कार्तिक मास को उत्तम मास भी कहा जाता है। दोस्तों, कार्तिक मास में स्नान करने का, दान करने का, शुभ कर्म करने का बहुत अधिक फल प्राप्त होता है। कार्तिक मास में जब हम सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं तो उससे कोटि गुना फल की प्राप्ति होती है। और कार्तिक मास में जो हम स्नान, दान, जप, तप, मंत्र इत्यादि करते हैं, इसका फल हमें जन्म जन्मांतर तक प्राप्त होता रहता है, क्योंकि अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है इस महीने में किए गए धार्मिक कार्यों द्वारा और शुभ कार्यों द्वारा।
तो कार्तिक मास में स्नान का इसलिए हमारे शास्त्रों में बहुत अधिक महत्व बताया गया है कि जो भी मनुष्य कार्तिक मास में स्नान करते हैं, पवित्र नदियों में स्नान करते हैं, जैसे ब्रह्म मुहूर्त में उठना इस महीने में बहुत महत्वपूर्ण बताया गया है कि ब्रह्म मुहूर्त में उठें, पवित्र नदी में स्नान करते हैं जो मनुष्य, उसके बाद भगवान श्री हरि का पूजन करते हैं, तुलसी पूजन करते हैं और इसके साथ ही भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं। तो ऐसे मनुष्य के दर्शन मात्र से भी समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। तो सोचिए कि अगर किसी के दर्शन करने से, किसी स्नान करने वाले व्यक्ति के दर्शन मात्र से ही अगर समस्त प्रकार की कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं, समस्त प्रकार के पाप नष्ट हो जाते हैं, तो स्वयं अगर इस महीने में हम स्नान करते हैं, दान देते हैं, तुलसी पूजन करते हैं, सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं और इसके साथ ही भगवान श्री हरि का शालिग्राम का पूजन करते हैं, तो हमारी कोई भी कामना हो, जिस भी कामना से हम ये पूजा प्रार्थना कर रहे हैं, वो हमारी कामना अवश्य पूर्ण होती है और बहुत अधिक पुण्यफल की प्राप्ति होती है। कार्तिक मास को धार्मिक कार्यों के लिए आध्यात्मिक दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। कार्तिक मास में धन की वृद्धि होती है, धर्म की वृद्धि होती है, मतलब धर्म करने से धन की वृद्धि होती है। लक्ष्मी प्राप्ति का सर्वोत्तम मास माना गया है कार्तिक मास। तो किस प्रकार से हमें कार्तिक मास में स्नान करना चाहिए और किन नियमों का पालन करना चाहिए अगर हम कार्तिक मास का स्नान कर रहे हैं तो देखिए, कार्तिक मास में स्नान करने का जो सबसे शुभ समय होता है वो ब्रह्म मुहूर्त का समय होता है। ब्रह्म मुहूर्त में उठकर किसी पवित्र नदी में स्नान करने को हमारे शास्त्रों में कहा गया है। अब देखिए, ऐसा संभव नहीं है कि हर कोई पवित्र नदी में जाकर स्नान कर पाए, किसी तीर्थ स्थल में जाकर स्नान कर पाए, या सबके घर के आसपास ऐसी सुविधा नहीं है कि कोई पवित्र तीर्थ स्थल हो, पवित्र नदी हो या कोई पवित्र सरोवर या तालाब इत्यादि हो। तो किस प्रकार से स्नान करें? ऐसे में आप अपने घर में भी स्नान कर सकते हैं, लेकिन स्नान के जल में आप थोड़ा सा गंगा जल मिला सकते हैं या फिर आंवले का रस मिला सकते हैं। और तिल जरूर डालना चाहिए जब हम कार्तिक स्नान कर रहे हो तो आंवले का रस, तिल और गंगा डल, गंगा जल डालकर अगर आप अपने जल में स्नान करते हैं तो आपको भी पवित्र नदियों में स्नान के बराबर ही पुण्य फल की प्राप्ति होती है। तो ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करने का सबसे सही समय होता है। लेकिन ब्रह्म मुहूर्त में किस समय स्नान करें, टाइम पूछा है आप लोगों ने कि किस टाइम स्नान करें। अगर टाइम के हिसाब से बात करूं तो ब्रह्म मुहूर्त का मतलब होता है सूर्योदय से एक से डेढ़ घंटे पहले तक का समय जो होता है उसे ब्रह्म मुहूर्त कहा जाता है और उससे पहले हमें स्नान कर लेना चाहिए। तो आप साढ़े चार तक स्नान कर लीजिए या बहुत अधिक अगर आप देर करते हैं तो पाँच बजे से पहले, मतलब पाँच बजे से पहले पहले आप स्नान कर लें, क्योंकि ऐसा कहा गया है कि कार्तिक मास में अगर सूर्योदय से पहले हम स्नान कर लेते हैं और उसके बाद से पूजन कर लेते हैं भगवान श्री हरि का, तुलसी पूजन कर लेते हैं, सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं, तो बहुत ही श्रेष्ठ फल की प्राप्ति होती है। तो कार्तिक स्नान करने का सही समय चार बजे से लेकर पाँच बजे के बीच तक का जो समय है, इसी समय में आप स्नान कर लें। उसके बाद आप भगवान श्री हरि का पूजन कर सकते हैं, तुलसी का पूजन कर सकते हैं और सूर्यदेव को जल अर्पित कर सकते हैं। अगला जो आपका प्रश्न आया है कि स्नान करने का सूर्य को जल कब चढ़ाना चाहिए? क्या ब्रह्म मुहूर्त में हम जल चढ़ा सकते हैं या फिर जब सूर्यदेव दिखाई दे तभी हमें जल अर्पित करना चाहिए? देखिए, ब्रह्म मुहूर्त में भी हम भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कर सकते हैं, क्योंकि ब्रह्म मुहूर्त का समय सभी तरह के पूजा पाठ इत्यादि के लिए बहुत ही श्रेष्ठ समय माना गया है और इस समय में की गई पूजा बहुत ही अधिक प्रभावी होती है। लेकिन अगर आप सूर्य को देखकर जल अर्पित करना चाहते हैं तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहें तो स्नान के बाद पहले भगवान श्री हरि का पूजन कर सकते हैं, तुलसी पूजन कर लीजिए और उसके बाद से आप सूर्य, जब तक सूर्य की लालिमा हो जाती है फिर आप सूर्यदेव को देखते हुए भी जल अर्पित कर सकते हैं। दोस्तों, कार्तिक मास में सूर्यदेव तुला राशि में हो जाते हैं और तुला राशि सूर्यदेव की नीच राशि होती है, इसलिए सूर्य के प्रभाव में कमी आ जाती है और इसलिए कार्तिक मास में सूर्यदेव के पूजन का बहुत अधिक महत्व दिया गया है। सूर्य को जल अर्पित करने से कार्तिक मास में अगर हम जल अर्पित करते हैं तो बाकी मास में जो जल अर्पित किया जाता है उससे कहीं अधिक पुण्यफल की प्राप्ति होती है कार्तिक मास में सूर्य को अर्घ्य देने का। और कार्तिक मास में सूर्य को अर्घ्य देने से समस्त प्रकार की कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। इस तरह से जैसे कि सूर्यदेव को जल अर्पित करें, जैसे कि ब्रह्म मुहूर्त में उठकर पहले आप भगवान श्री हरि का पूजन कर सकते हैं अगर आप सूर्यदेव को देखकर जल अर्पित करना चाहते हैं तो, और उसके बाद सूर्य को देखकर भी जल दे सकते हैं। आप चाहें तो ब्रह्म मुहूर्त में भी दे सकते हैं। मन में किसी प्रकार का संशय नहीं होना चाहिए जब आप पूजा करते हैं तो। अगला जो आपका प्रश्न है, Deepdan कब और कहाँ करना चाहिए? देखिए, शास्त्रों में बताया गया है कि Deepdan किसी पवित्र नदी में अगर किया जाए, पवित्र सरोवर के किनारे अगर किया जाए या फिर जलाशय के किनारे किया जाता है तो उसका बहुत अधिक पुण्यफल प्राप्त होता है। पवित्र तीर्थ स्थल पर जाकर अगर हम Deepdan करते हैं तो उसका भी बहुत अधिक पुण्यफल प्राप्त होता है। लेकिन हर किसी के लिए, जैसे मैंने पहले भी बताया, इतना संभव नहीं है कि पवित्र नदी में हर रोज हम जा सकें या फिर पवित्र तीर्थ स्थलों में भी सबका, सबके आसपास ऐसी सुविधा नहीं होती है। तो ऐसे में अपने घर के पास आप अगर पीपल का वृक्ष हो वहां पर जाकर Deepdan कर सकते हैं। केले का पौधा हो कहीं पर तो वहां पर भी जाकर आप Deepdan कर सकते हैं। तुलसी के पौधे के नीचे तो आपको पूरे कार्तिक मास Deepdan करना ही है, ये नियम तो आपको जरूर पालन करना है। इसके अलावा अगर आंवले का वृक्ष अगर आपके आसपास कहीं भी हो तो आप जाकर वहां पर Deepdan कर सकते हैं। और इसके अलावा Deepdan आकाश में अगर किया जाता है तो बहुत श्रेष्ठ दान होता है। तो आकाश Deepdan कैसे करना चाहिए? खुली जगह पर किया गया Deepdan, जैसे कि अपनी छत पर जाकर कर दें या फिर किसी सुनसान जगह पर Deepdan करना, किसी पर्वत पर Deepdan करना, आकाश Deepdan के नाम से ही जाना जाता है कि अगर आप खुली जगह पर कहीं Deepdan करें, भगवान श्री हरि को स्मरण करते हुए मन में भगवान श्री हरि के निमित्त ये Deepdan करें तो बहुत ही श्रेष्ठ फल की प्राप्ति होती है। इससे पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है और भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा से समस्त प्रकार की कामनाएं आपकी पूर्ण हो जाती हैं। अगर आप आकाश Deepdan करते हैं, किसी सरोवर के किनारे या फिर किसी सुनसान जगह पर Deepdan किया जाता है तो इसका बहुत श्रेष्ठ लाभ होता है।
अब अगला जो आपका प्रश्न है, Deepdan कब करें? देखिए, Deepdan का मतलब होता है अंधेरे को दूर करना। तो इसके लिए हम Deepdan हमेशा या तो ब्रह्म मुहूर्त में कर सकते हैं या शाम के समय कर सकते हैं, रात्रि में कर सकते हैं। इस तरह से शाम के बाद या फिर ब्रह्म मुहूर्त में आप Deepdan करें, क्योंकि दिन में Deepdan का क्या मतलब होता है? Deepdan का मतलब ही होता है अंधेरे को दूर करना। तो आप ब्रह्म मुहूर्त में Deepdan कर सकते हैं। और कई लोगों के प्रश्न आए हैं कि क्या तुलसी में हम सुबह Deepdan कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। कार्तिक मास में हम ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं और ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान दान इत्यादि करते हैं। उसी समय हम जब भगवान श्री हरि का पूजन करते हैं तो तुलसी का पूजन भी करना है। विधिवत भगवान विष्णु की पूजा के बाद तुलसी में आप जल दीजिए, Deepdan कीजिए, उन्हें आप पीला चंदन अर्पित कीजिए, पुष्प अर्पित कीजिए पीले, और अच्छी तरह से माँ तुलसी से पूजन करने के बाद अगर आप प्रार्थना करते हैं तो ऐसा माना जाता है कि भगवान श्री हरि की कृपा बहुत शीघ्र प्राप्त हो जाती है अगर तुलसी का पूजन नियम से किया जाए तो। तो तुलसी में Deepdan आप सुबह भी करेंगे, शाम को भी करेंगे, पूरे कार्तिक मास, कहीं कोई संशय इसमें नहीं है। अगला जो आपका प्रश्न है कि कार्तिक मास का स्नान क्या कुंवारी कन्याएं या पुरुष भी कर सकते हैं? जी हाँ, कोई भी कार्तिक मास का स्नान कर सकता है, कहीं कोई संशय नहीं है, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार पाँच साल की उम्र के बाद आप किसी भी प्रकार का धार्मिक कार्य करने के लिए बहुत ही आवश्यक है कि पाँच साल के बाद बच्चों को एक संस्कार दिया जाए कि हर चीज़ के बारे में उन्हें बताया जाए कि कार्तिक मास का स्नान क्या होता है, और अगर वो करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा करने से भगवान श्री हरि की बहुत ही कृपा प्राप्त होती है। और अगर आपके मन में ये विचार आ रहा है कि आप कार्तिक स्नान करें तो आप किसी भी उम्र के हों, चाहे पुरुष हो, स्त्री हो, बच्चे हो, स्नान करें, क्योंकि आपके ऊपर भगवान श्री हरि की असीम कृपा है, तभी आपके मन में इस तरह का विचार आया है। दोस्तों, कार्तिक मास में अगर आप स्नान कर रहे हैं, कार्तिक मास के स्नान का नियम ले रहे हैं अगर आप, तो कुछ चीज़ों के बारे में ध्यान देना बहुत आवश्यक है, क्योंकि कार्तिक मास के कुछ बहुत महत्वपूर्ण नियम हैं कि अगर आप स्नान के साथ इन नियमों पर भी ध्यान दें तो बहुत ही अधिक आपको पुण्यफल की प्राप्ति होती है और भगवान श्री हरि की कृपा से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इस कार्तिक मास के स्नान के साथ ही आपको भूमि पर शयन करने का भी नियम लेना है, क्योंकि कार्तिक मास में जो लोग स्नान करते हैं भूमि पर शयन करना चाहिए उन्हें। इसके अलावा ब्रह्मचर्य का पूर्ण रूप से पालन करना चाहिए। तामसिक चीज़ों का त्याग कर दीजिए। अगर आप कार्तिक मास में भगवान श्री हरि की कृपा चाहते हैं तो तामसिक चीज़ें क्या होती हैं? लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा, इन चीज़ों का त्याग करके और फिर आप शुद्ध सात्विक भोजन लेकर कार्तिक मास का स्नान कर सकते हैं। और कई लोग व्रत भी धारण करते हैं, जैसे कि एक समय वो अन्न लेते हैं, एक समय फलाहार करते हैं, मतलब पूरे कार्तिक मास वो इसी प्रकार से नियम धारण करते हैं। कई लोग दिन में एक बार किसी भी समय अन्न लेते हैं, जबकि कई लोग शाम को तारों को देखकर ही, तारों को अर्घ्य देकर ही भोजन करते हैं। तो सबके नियम अलग-अलग होते हैं, जैसे कि आप जिस नियम का भी पालन करते हैं उसे पूरी तरह से महीने भर पूरे कार्तिक मास नियम का पालन कीजिए। किसी भी प्रकार से अगर आपका नियम खंडित होता है तो कार्तिक मास के स्नान का किसी भी प्रकार का आपको कोई फल प्राप्त नहीं होता है, क्योंकि नियम का ही महत्व होता है। जब हम कोई भी व्रत करते हैं तो उसमें नियम ही सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो आप अगर कार्तिक मास का स्नान कर रहे हैं तो दाल, बैंगन, मूली, इन चीज़ों का भी त्याग करना चाहिए। इसके साथ ही तामसिक चीज़ों का भी त्याग करना चाहिए।
और दोस्तों, कार्तिक मास में ब्रह्म मुहूर्त में उठकर भगवान श्री हरि की पूजा करने से, सुबह अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में उठकर और स्नान के बाद विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करते हैं तो अनंत गुना फल की प्राप्ति होती है। भगवान सूर्यदेव को जल देते समय अगर उसमें लाल पुष्प डालते हैं कनेर का, तो बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। अक्षत और इसके साथ ही रोली डालकर भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए, जिससे कि भगवान सूर्य की कृपा से आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। तुलसी पूजा में दोनों समय आपको Deepdan करना है। सुबह जल भी दे सकते हैं आप। शाम को ऐसा माना जाता है कि तुलसी में जल नहीं देना चाहिए, क्योंकि संध्या के बाद तुलसी में तुलसी को स्पर्श करना या जल देना अच्छा नहीं माना जाता। तो इसके लिए शाम को आप Deepdan करें, सुबह जल भी दे सकते हैं, सुबह Deepdan भी कर सकते हैं। और अपने घर के आसपास कहीं भी शिव मंदिर हो या फिर विष्णु मंदिर हो तो वहाँ जाकर Deepdan जरूर कीजिए, क्योंकि इस कार्तिक मास में अगर विष्णु मंदिर में या शिव मंदिर में Deepdan किया जाता है तो बहुत अधिक पुण्य फलों की प्राप्ति होती है, अपार धन संपदा सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं विष्णु मंदिर और शिव मंदिर में Deepdan करने मात्र से। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी जो कार्तिक मास से जुड़ी हुई थी, ये मैंने आपको संपूर्ण रूप से देने की कोशिश की है और जो चीज़ें रह गई हैं वो अगली वीडियो में आपको मिल जाएंगी। इस बार कार्तिक स्नान शुरू हो रहा है 21 अक्टूबर से और समाप्त हो रहा है 19 नवंबर तक। तो इस शुभ समय में आप कार्तिक स्नान जरूर करें, कुछ ना कुछ नियम जरूर लीजिए कार्तिक मास का। और इतना मुश्किल भी नहीं है कार्तिक स्नान करना, जैसे कि सुबह थोड़ा सा जल्दी अगर हम उठ जाते हैं आलस्य को त्याग कर, तो बहुत अधिक पुण्यफल हम अर्जित कर सकते हैं और बहुत सारे संकटों से मुक्ति पा सकते हैं। आपकी कोई भी कामना हो, अगर कामना लेकर भी आप कार्तिक मास का स्नान करते हैं तो वो कामना आपकी बहुत शीघ्र पूर्ण हो जाती है। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर अपलोड होने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय।